आज से हड़ताल पर झारखंड के डॉक्टर, ओपीडी बंद रहने से बढ़ेगी मरीजों की परेशानी, इमरजेंसी सेवाएं रहेंगी बहाल। जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल में पीजी डॉक्टर कमलेश उरांव के साथ हुई मारपीट की घटना के विरोध में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए ने शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की घोषणा की है। इस कारण शुक्रवार से राज्य के अस्पतालों में आने वाले हजारों मरीजों की परेशानी बढ़ेगी। आईएमए और झारखंड राज्य स्वास्थ्य सेवा संघ झासा ने संयुक्त रूप से राज्य के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह और रिम्स निदेशक डॉक्टर आर के गुप्ता को पत्र लिखकर कार्य बहिष्कार की सूचना दी है। आईएमए के समर्थन में झासा के साथ association of health care providers India AHPI, federation of doctors association FORDA, RIMS junior doctor association JDA, tribal medical association से जुड़े करीब दस हजार से अधिक डॉक्टर हैं। हड़ताल में रिम्स सहित सभी मेडिकल कॉलेज, सदर अस्पताल, ग्रामीण क्षेत्र के अस्पताल और निजी अस्पताल व क्लिनिक शामिल हैं। इन सभी अस्पतालों में शुक्रवार को ओपीडी सेवाएं बंद रहेंगी। हड़ताल की वजह से इंडोर मरीजों को भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अस्पताल में सिर्फ इमरजेंसी सेवाएं ही बहाल रहेंगी, जहां गंभीर या ट्रॉमा के मरीजों का डॉक्टर इलाज करेंगे। प्रदेश आईएमए सचिव डॉक्टर प्रदीप सिंह ने बताया कि राज्य भर के डॉक्टर शुक्रवार की सुबह छह बजे से हड़ताल पर जाएंगे। उन्होंने कहा कि आईएमए कभी भी मरीजों के विरोध में काम नहीं करता है, उनका अहित नहीं चाहता है, लेकिन जब तक डॉक्टरों को सरकार सुरक्षा नहीं देती है तब तक आंदोलन चलता रहेगा। उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से अभी तक मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू नहीं किया जा सका है, जबकि लगातार डॉक्टरों के साथ मारपीट की घटनाएं घट रही हैं। उन्होंने आगे कहा कि एमजीएम में जो घटना डॉक्टर के साथ घटी है उसे मारने वाले आरोपितों को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है, जिससे डॉक्टरों में आक्रोश बढ़ता ही जा रहा है। जेडीए ने कहा कि इंसाफ के लिए लड़ेंगे। रिम्स जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर जयदीप कुमार ने बताया कि हड़ताल को लेकर रिम्स निदेशक को ज्ञापन दिया गया है, जिसमें स्पष्ट कहा गया कि वे सभी हड़ताल पर रहेंगे, जिसमें उनका भी समर्थन चाहिए। अगर शुक्रवार को कोई सीनियर डॉक्टर ओपीडी करते हैं तो उन्हें जबरन बंद कराया जाएगा ताकि अपनी मांग सरकार तक पहुंच सके। इमरजेंसी सेवा चलती रहेंगी। रिम्स निदेशक डॉक्टर आर के गुप्ता ने हड़ताल के मुद्दे पर कहा कि ओपीडी सेवा बहाल रहेगी और इसमें डॉक्टर मरीजों का इलाज करेंगे। सीनियर डॉक्टरों व सभी विभाग के एचओडी के साथ बैठक का निर्देश दिया गया है कि वे अपनी ड्यूटी समय पर करें ताकि मरीजों को परेशानी का सामना न करना पड़े। हालांकि उन्होंने कहा कि एमजीएम के डॉक्टर के साथ हुई घटना गलत है और उस छात्र के साथ सहानुभूति जरूरी है, लेकिन डॉक्टर अपने कार्य से हट नहीं सकते। रांची के civil surgeon doctor Prabhat Kumar ने बताया कि जब डॉक्टरों के समर्थन की बात आती है तो सभी एकजुट हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में शुक्रवार को ओपीडी प्रभावित हो सकता है, साथ ही सभी सीएचसी और पीएचसी सेंटरों में भी स्वास्थ्य सेवा बाधित हो सकती है। फिलहाल इसके लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं है।